हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं जीशान, आपका मैथ्स मेंटोर, और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं Magnet Brains के इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर, जहां हम आपको प्रोवाइड कराते हैं K twelve that is kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक की सारी क्लासेस के, सारे सब्जेक्ट्स के पूरे पूरे सिलेबस के videos and that too free of cost. कोई पैसा नहीं लेते हैं बॉस। पूरी अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई करो और बढ़िया बूस्ट करो अपने एग्जाम्स को और अच्छे स्कोर करो भाई, अपने मम्मी पापा को और हम लोगों को अपने ऊपर प्राउड फील कराओ। तो भाई आज क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे इस वीडियो में क्लास 10th के साथ एक्सरसाइज 2 पार्ट 1। एक्सरसाइज 2 क्या है सर ये? यार एक्सरसाइज 2 बेसिकली ये है second exercise of coordinate geometry और इसका पार्ट 1 यानी कि शुरू के 5 क्वेश्चन इस पार्ट में देखेंगे, 5 क्वेश्चन नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। ठीक है, तो भैया कौन कौन सी चीजों पर डिपेंडेंट है ये? तो अब ये देखा जाए तो आपके देखो तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं इस चैप्टर में। टॉपिक कह लो, कॉन्सेप्ट कह लो। सबसे पहला है Distance Formula, ठीक है, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, आप बहुत अच्छे से जानते हो। नेक्स्ट है बेटा जो दूसरी चीज आती है दैट इज सेक्शन फॉर्मूला। याद है एक्स और वाई के अलग अलग फॉर्मूलेज होते हैं, m one x two plus m two x one upon m one plus m two, है ना, ये एक्स का हो गया, m one y two plus m two y one plus m one upon m one plus m two. और लास्ट है मिड पॉइंट फॉर्मूला, जो सेक्शन फॉर्मूला का ही छोटा भाई है। तो तीन अलग अलग कॉन्सेप्ट से मिलकर ये एक्सरसाइज नंबर 2 आपकी तैयार हुई है। तो इस एक्सरसाइज को बहुत ही सब्र से, अच्छे से, सुकून से अपन सॉल्व करेंगे विदाउट एनी वेस्टेज ऑफ समय। तो चलिए शुरू करते हैं भाई, जल्दी से पेन कॉपी निकाल लो यार, क्योंकि तुम भी मेरे साथ सॉल्व करने वाले हो। ये रहा क्वेश्चन नंबर 1, जल्दी से करेंगे बेटा, लेट्स स्टार्ट नाउ। देखो क्वेश्चन 1 कह रहा है find the coordinates of the point which divides. एक ऐसा पॉइंट जो डिवाइड कर रहा है एक लाइन को। मेरे प्यारे बच्चे, जैसे ही तुम देखो कि हमें काम करना है एक ऐसे पॉइंट पे जो डिवाइड कर रहा हो, डिवाइडिंग पॉइंट हो, सेक्शन पॉइंट हो, याद करो सेक्शन फॉर्मूला लगेगा। तो सर हम यहां पर बनाते हैं एक सबसे पहले लाइन, और लाइन के दोनों साइड या दोनों कॉर्नर्स में लिख देते हैं अक्कड़ बक्कड़, दैट इज ए बी। और सर ए बी लिखने के बाद हम इनके कोऑर्डिनेट्स लिखते हैं भैया। ए है अपना माइनस वन कॉमा सेवन और दूसरा वाला बी है बेटा इधर फोर कॉमा माइनस थ्री। जगह मत बदल देना बेटा, जो पहला है उसको पहला ही लिखना।
देखो ज्वाइन ऑफ, ज्वाइन ऑफ समझ जाना, जहाँ ज्वाइनिंग लिखा हो, ज्वाइन लिखा हो तो समझ जाना ये लाइन सेगमेंट की बात कर रहे हैं। काय की बात कर रहे हैं भाई? लाइन, यानी पहला कॉर्नर ये, दूसरा कॉर्नर ये, पहला एंड पॉइंट ये, दूसरा एंड पॉइंट ये। अब मान के चलते हैं सर इन्हीं के बीच हम बीच कहीं कोई पॉइंट टपक गया, जैसे इस पॉइंट का नाम दे दिया हमने P, और सर इस P पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हमें नहीं पता, तो हम इनको क्या लेंगे बेटा बताते हैं। सर <clears throat> इसको छोड़ो, पहले हम इसका नाम देंगे एक्स वन वाई वन, इसका नाम देंगे सर हम एक्स टू वाई टू। जो पॉइंट P है ना सर, ये एक अननोन पॉइंट है जो इस लाइन को डिवाइड कर रहा है। बेटा डिवाइडिंग पॉइंट को याद रखो अपने दिमाग में, अच्छे से ठूस लो। एक्स कॉमा वाई लिखते हैं, क्या लिखते हैं सर? एक्स कॉमा वाई। और सर सेक्शन फॉर्मूला ऐसे डिवाइडिंग पॉइंट्स के एक्स और वाई निकालने के ही काम आता है। हमको बेटा रेशियो भी दिया गया है टू रेशियो थ्री, मतलब जो एपी और पीबी का रेशियो है वो टू इज टू थ्री है। एपी रेशियो पीबी का है जो है वो टू इज टू थ्री है। तो सर अगर हम यहां पर M one ratio M two की बात करें जो फॉर्मूले में हमें चाहिए पड़ती है वो है टू इज टू थ्री। क्या है सर? ये है two is to three, two ratio three. इसका ये मतलब हुआ बेटा सादा सा एम वन टू हुआ, एम टू थ्री हुआ, खत्म। इतना सा मतलब हुआ इसका, और कुछ नहीं है। फॉर्मूले में एम वन एम टू आएगा, हमें ये सारी वैल्यूज रखनी पड़ेंगी। <clears throat> ठीक है, डन। अब बात है सर एक्स की, तो इसके एक्स को निकालते हैं। एक्स का फॉर्मूला होता है सर सेक्शन फॉर्मूला। ये सेक्शन पॉइंट है ना, वो पॉइंट जो दो सेक्शंस बना रहा है, तो इसको निकालने के लिए सेक्शन फॉर्मूला का उपयोग करना पड़ेगा। एक्स का फॉर्मूला होता है बेटा M one X two plus M two X one upon M one plus M two. ये होता है सर फॉर्मूला फॉर एक्स। चलो वाई का फॉर्मूला देख लेते हैं सर। वाई वन, वाई का फॉर्मूला होता है sir M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two. Done, बिल्कुल डन सर। बस वैल्यू रखो, आंसर लेकर घर जाओ बेटा। एम वन की value we already have two into X two की value we have four, two into four sir, plus M two की value we have three, X one minus one है, three into minus one, M one plus M two, M one है सर टू और एम टू है सर थ्री।
फोर टू ज़ा एट, ठीक है sir, minus three upon five, five upon five is one. तो सर एक्स आ गया वन, पी का एक्स आ गया वन, ठीक है सर, पी का एक्स आ गया वन, वन कॉमा, चलो वाई और देख लेते हैं सर, वाई निकालो भाई, Y M one Y two, M one M one M one M one है सर टू, वाई टू है sir minus three plus M two M two M two है sir three, M two three, Y one Y one है सर सेवन, ठीक है, अपॉन थ्री टू प्लस थ्री, ठीक है, थ्री टू ज़ा सिक्स, जी सर वो भी माइनस का, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन अपॉन फाइव, ये आया फिफ्टीन अपॉन फाइव थ्री, सर ये थ्री आ गया, ठीक है भाई, सेवन थ्री ज़ा twenty one minus six, fifteen upon five, three, यानी कि जो y आया वो थ्री आया सर, आंसर आ गया। जो डिवाइडिंग पॉइंट P है उसके कोऑर्डिनेट्स आर वन कॉमा थ्री। ये रहा बेटा छोटा सा question number one of your exercise two जो हमने कर लिया है आराम से सॉल्व। जल्दी से आगे बढ़ते हैं, moving on to question number two now. चलें क्या <clears throat> क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं सर, लीजिए इरेज, ये रहा प्रश्न नंबर दो। तो जल्दी से करते हैं sir question, find the coordinates of the point of trisection. अरे भाई प्रीवियस वीडियो में दो नहीं तीन क्वेश्चन करे थे ट्राइसेक्शन वाले, कितना आसान क्वेश्चन है। देखो आपके पास एक पॉइंट, आपके पास एक लाइन है और उस लाइन के एंड पॉइंट्स जो है ये है बेटा, इसको ए और बी मान लेते हैं, ठीक है, नाम नहीं दिए हैं, ए और बी मानने पड़ेंगे, ठीक है सर, ए और बी मान लो, अगर वो नाम दे देते तो नाम लिख लेते अपन, ठीक है सर। पहला पॉइंट है फोर कॉमा माइनस वन, तो ये होगा फोर कॉमा माइनस वन। दूसरा एंड पॉइंट है माइनस टू माइनस थ्री, तो यहां लिखेंगे minus two comma minus three, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, find the coordinates of the points of trisection, ऐसे पॉइंट्स जो तीन सेक्शन बना रहे हो। यार एक बात बताओ, तीन टुकड़े बनाने के लिए हमें इस पॉइंट, इस लाइन पे दो पॉइंट्स रखने पड़ेंगे, है ना, तीन टुकड़े करना है, ट्राइसेक्ट करना है, तो भैया एक पॉइंट यहां रख देते हैं, एक पॉइंट यहां रख देते हैं, और इन दोनों पॉइंट के नाम दे देते हैं सर अपन क्या, पी क्यू, नाम दे दिए पी क्यू। और हुआ ये कि सर ट्राइसेक्शन में ये होता है A P equal P Q equal Q B, ठीक है सर, ये होता है ट्राइसेक्शन में कि तीनों पार्ट सर इक्वल हो जाते। क्या हो जाते सर, इक्वल हो जाते। अब मान के चलो ये पूरी लाइन 12 सेंटीमीटर की थी, कितनी, 12 फॉर एग्जाम्पल, तो ये 4 सेंटीमीटर का, ये 4 सेंटीमीटर का और ये 4 सेंटीमीटर का हो जाएगा, 4 4 4 बराबर बराबर मेजरमेंट में लेंथ में डिवाइड हो जाएंगी। ट्राइसेक्शन का यही काम होता है, जैसे बाइसेक्शन दो इक्वल पार्ट्स कर देता, ट्राइसेक्शन तीन इक्वल पार्ट्स कर देता। तो इसका मतलब ये हुआ सर, गौर से सुनिएगा, <clears throat> कि जब हम P की बात करेंगे, अच्छा तुम लोग तुम लोग को एक पूरा प्रोसेस बताता हूं। देखो हमें पता चल गया कि P और Q दो पॉइंट्स ऑफ ट्राइसेक्शन है और इन्हीं दोनों के X और Y यानी कोऑर्डिनेट्स निकालना है। एक एक करके काम होगा बेटा। आपको पहले तो P के लिए सॉल्व करना पड़ेगा, किसके लिए? P के लिए। तो जब P के लिए सॉल्व करेंगे बेटा, मेरी बात सुन लो यार गौर से, जब हम P के लिए सॉल्व करेंगे तो हम पूरी लाइन वैसी की वैसी ही बनाएंगे और हम ध्यान देंगे कि हम उसमें सिर्फ P को दिखाएं। सिर्फ किसको दिखाएं बेटा? सिर्फ और सिर्फ P को दिखाएं। A B और यहां सिर्फ हम P दिखाएंगे, हमें Q से फिलहाल कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, P को दिखाया। अब ये क्या हुआ सर? सर ये हुए फोर कॉमा माइनस वन, वो मेन फिगर है, और ये हुआ sir minus two comma minus three. ठीक है, हमें P पे काम करना है, P के कोऑर्डिनेट्स we don't know कि भैया P के कोऑर्डिनेट्स क्या है। तो हम एक काम करते हैं, जब भी जो पॉइंट, सुनो, जो पॉइंट किसी लाइन को डिवाइड करता है ना, जैसे P point आया, A B को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक AP और एक PB, है ना, दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, तो ऐसे पॉइंट को कहते हैं डिवाइडिंग पॉइंट या सेक्शन पॉइंट। और इनके कोऑर्डिनेट्स जब आपको निकालने हो ना, तो इनके कोऑर्डिनेट्स आप लेट करते हो बेटा x कॉमा वाई। क्या लेट करते हो बेटा? X कॉमा वाई। और इनको निकालने का फॉर्मूला ही सेक्शन फॉर्मूला होता है, जो अभी अपन ने प्रीवियस क्वेश्चन में और प्रीवियस दो वीडियोस में सीखा है। तो सर जी सबसे पहला काम हमें यह करना है कि इनको x one y one सिद्ध कर दो, एक्स वन वाई वन घोषित कर दिया सर, और इनको एक्स टू वाई टू घोषित कर दो। ठीक है सर, ठीक, बिल्कुल ठीक है। अब मेरी बात सुनते जाना, मेरी बात सुनते जाना। अब बात ऐसी है कि सर रेशियो भी तो चाहिए, रेशियो तो है ही नहीं है बेटा। मैंने क्या बोला, गौर से सुनना, एग्जाम्पल समझ लो तुम तो, एग्जाम्पल मान लो कि ये पूरी की पूरी लाइन 12 सेंटीमीटर थी या तुम्हारी 9 सेंटीमीटर थी या 15 सेंटीमीटर थी, कुछ भी मान लो, 15 मान लो, ये पूरी 15 थी। ट्राई सेक्शन हुआ, ट्राई सेक्शन का मतलब क्या हुआ सर? सर ट्राई सेक्शन का मतलब है ये 5 सेंटीमीटर, यहां से लेकर यहां तक 5 सेंटीमीटर क्यू तक, और यहां से लेकर यहां तक 5 सेंटीमीटर, तो कितना हो गया 5 5 5 15। तो सर एक बात बताओ, ए पी कितना है? 5 सेंटीमीटर, पी से बी कितना है? 10 centimetre. 5 ratio 10 will be 1 ratio 2। याद रखना ट्राई सेक्शन में यही गेम है बेटा, ट्राई सेक्शन में यही गेम है। जो पहला पॉइंट होता है उसको हम बोलते हैं 1 रेशियो 2। क्या बोलते हैं? 1 रेशियो 2, एक टुकड़ा और दूसरा जो टुकड़ा है वो दो इक्वल टुकड़ों से बना है, पी क्यू और क्यू बी। अगर ये एक है तो ये भी एक होगा, ये भी एक होगा, ये एक है तो ये दोनों मिलके दो हो गए, 1 और ये 2, तो 1 रेशियो 2 इनका रेशियो होगा। पी की वजह से जो लाइन ए बी ब्रेक हुई है, the ratio will be one is to two. तो हम क्या बोलेंगे कि सर यहां M one ratio M two is one ratio two. क्या है सर? 1 रेशियो 2।
m1 की जगह वन, m2 की जगह टू लिखना पड़ेगा। ठीक है सर, अब क्या, अब कुछ नहीं बेटा, x निकालो with the help of section formula, y निकालो with the help of section formula और घर जाओ, है ना। P निकाल लेंगे फिर अपन Q पे, ऐसे ही Q पे काम करेंगे। तो सर x की, x पे काम कर लेते हैं। x का formula will be m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2। ठीक, डन। वैल्यू पुट करते हैं sir, m1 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 one है, x2 minus two है, one into minus two plus m2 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 two है और x1 four है, टू इंटू फोर, ठीक है, upon m1 plus m2, m1 one है, m2 to है, वन प्लस टू, ठीक है सर। ये माइनस टू और फोर टू ज़ा eight, minus two plus eight upon three, six upon three यानी टू, टू आया बेटा। P का कोऑर्डिनेट पहला आया टू कॉमा एक्स आ गया, इसका एब्सिस आ गया। अब y और निकालते हैं, तो y में फॉर्मूला रखना पड़ेगा ना, तब तो निकलेगा। तो सर y का फॉर्मूला क्या होता है, y का फॉर्मूला होता है बेटा m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2। ठीक है सर, चलो सॉल्व करते हैं। m1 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 है वन बेटा, m1 है sir one into y two, y two है माइनस थ्री, ठीक है, plus m2 m2 है two, y one y one है minus one upon one plus two, minus three minus two minus five हो जाएगा, माइनस थ्री और माइनस टू, माइनस का फाइव अपॉन थ्री, ये आ गया sir y, this is y। तो सर जो p के कोऑर्डिनेट्स आए वो आए two comma minus five upon three, ये आए। पहला आंसर आ गया सर। पॉइंट्स ऑफ ट्राइसेक्शन के कोऑर्डिनेट्स निकालने थे, तो पहला आंसर आ गया कि सर जो पहला पॉइंट ऑफ ट्राइसेक्शन का पॉइंट P है वो है two comma minus five upon three. अब निकालते हैं Q, अब Q की बारी है, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही काम करके आप Q की बारी आ सकती है। अब बस एक चीज चेंज होगी Q में, सिर्फ एक चीज, क्या यहां से गायब हो जाएगा ये, मैं यहीं पर कर दूं, देखो Q के लिए काम कर रहा हूं अब मैं, ठीक है, I am working for Q। मैंने P उड़ा दिया, इसको उड़ा दिया, ठीक है, इसको उड़ा दिया। बहुत गौर से सुनना बेटा, यहां Q आ जाएगा, यहां Q आ जाएगा, इधर अपन ने लिखा Q, और अब Q के कोऑर्डिनेट्स ये हो जाएंगे x, y। बिल्कुल यही फॉर्मूला चलेगा, इसको इरेज करेंगे, फॉर्मूला बिल्कुल यही चलेगा Q के लिए, डिट्टो सेम टू सेम। इसको मिड पॉइंट फॉर्मूले से भी कराऊंगा अभी, टेंशन नहीं लो। बस यहां पर m1 रेशियो m2 बदल जाएगा, P गया गायब हो गया, Q आ गया सर, Q आ गया, Q के अब कोऑर्डिनेट्स x और y Q के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे। अब हमें m1 रेशियो m2 देखना पड़ेगा। Q देखो यार, Q, पी को मत देखो। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है, देखो ये वन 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 बराबर है सब, तो ए क्यू हो गया बेटा two, one and one two, तो टू रेशियो वन। तो M one ratio M two क्या आएगा बेटा, क्यू के लिए आएगा टू रेशियो वन, क्या आएगा टू रेशियो वन। समझ गए? पूरा वही चीज चलेगी जैसा पी के लिए चला, बस यहाँ पर रेशियो चेंज हो जाएगा। तो सर चलिए सॉल्व करते हैं, let us solve it on. और M one will be two now, two into x two x two x two minus two, two into minus two plus M two one है, एक्स वन फोर है, one into four upon M one plus M two. M one है टू और एम टू है वन, टू टू ज़ा four, minus four plus four zero, बेटा ये जीरो आ रहा है, दिस इज जीरो, ठीक है। ऊपर न्यूमरेटर में जीरो आ रहा है तो नीचे जीरो अपॉन थ्री जीरो हो गया, ठीक है सर। वाई देखते हैं भाई, M one, M one, M one है two into Y two, Y two, Y two है minus three, minus three plus M two, M two, M two, M two कहाँ चला गया, एम टू है वन और वाई वन, वाई वन है माइनस वन और वन प्लस थ्री या two plus one, two plus one लिख दो, two plus one. M one है टू और वाई टू है माइनस थ्री और एम टू है वन और वाई टू है, वाई वन है माइनस वन, माइनस सिक्स और minus one minus seven upon three, minus seven upon three, ये आ गया सर वाई। तो सर जो क्यू के कोऑर्डिनेट्स आए दे आर, गौर से सुनो, क्यू के जो कोऑर्डिनेट्स आए वो एक्स आया जीरो कॉमा वाई आया माइनस सेवन अपॉन थ्री, ये क्यू के कोऑर्डिनेट्स हो गए। लेकिन क्यू के कोऑर्डिनेट्स आप एक आसानी, एक आसान तरीके से भी निकाल सकते हो। ये आंसर आ गया अपना, दोनों आंसर आ गए, क्यू के कोऑर्डिनेट्स भी आ गए, ठीक है। क्यू के कोऑर्डिनेट्स कैसे इजीली आ सकते हैं सुनो। पहली बात तो कोऑर्डिनेट्स लिख लेते हैं अपन, zero comma minus seven upon three, ठीक है, ये लिख लिया अपन ने। देखना गौर से, एक काम ये किया जा सकता है कि सर हम, हम बनाएँगे, उधर देखो, उधर करता हूं मैं, इधर कर देता हूं। हम पी और बी पे ध्यान देंगे क्यू निकालने के लिए, सिर्फ पी और बी पे, ठीक है सर, ध्यान दे दिया पी बी पे, ये हो गया पी और ये हो गया बी, ठीक है सर, ठीक है, इसको थोड़ा सा बढ़ा लें, हाँ अभी ठीक है, ठीक है सर, पी बी पे ध्यान दे लिया। अब बेटा पी के कोऑर्डिनेट्स हम ऑलरेडी निकाल चुके थे, it was two upon two comma minus five upon three, bracket close, ये पी है, बी, बी है minus two comma minus three, ठीक है, बहुत गौर से सुनना। अब हम बात कर रहे हैं क्यू। बेटा क्यू जो है ना पी और बी के लिए, पूरी लाइन नहीं, सिर्फ पी बी के लिए मिड पॉइंट है बेटा। कैसे है मिड पॉइंट देखो बताता हूं, सुनते जाना। सर ये कितना है, ये वन है, ये भी वन है, ये भी वन है। वन नहीं मतलब मैं इक्वल की बात कर रहा हूं, this equal this equal this, तीनों आपस में टुकड़े इक्वल हैं, तो ये दोनों भी तो इक्वल हुए, है ना, ये वाला पीस और ये वाला पीस भी तो इक्वल हुआ। हाँ सर हुआ। और अगर ये इक्वल हुआ तो बेटा इसका मतलब Q is a mid point. और बेटा अगर Q mid point है तो आप Q के कोऑर्डिनेट्स को x comma y ले सकते हैं और ये x comma y mid point फॉर्मूले से निकाला जा सकता है। कैसे निकाला जा सकता है देखो बताता हूं। सर ये क्या हो जाएगा, ये टर्न आउट हो जाएगा x1 और ये टर्न आउट हो जाएगा y1, ठीक है, ये टर्न आउट हो जाएगा y1, ये हो जाएगा x2 y2, x2 और ये हो जाएगा सर y2, है ना। x कैसे निकलता है बेटा मिड पॉइंट का, मिड पॉइंट का x निकलता है sir x is equal to x one plus x two upon two plus x two upon two, है ना। y कैसे निकलता है बेटा सर, y का भी फॉर्मूला होता है y is equal to y one plus y two upon two, ठीक है, y is equal to y one plus y two upon two, ठीक है सर। तो एक्स वन यानी टू और two, two minus two zero, तो एक्स जीरो आ गया बेटा, ये जीरो आ गया। कैसे आया सर जीरो, अरे बताता हूँ। एक्स वन है टू, एक्स टू है minus two, two minus two zero, zero upon two तो जीरो ही होगा। वाई निकाल लेते हैं सर, वाई वन है माइनस फाइव अपॉन थ्री और ये माइनस थ्री, तो माइनस फाइव अपॉन थ्री और plus minus three upon one upon two, ये है बेटा वाई, ये है y one plus y two upon three, three three ज़ा नाइन, ठीक है, थ्री थ्री ज़ा nine, minus five minus nine minus fourteen, minus fourteen upon three और जो अपॉन टू है वो इधर आ जाएगा, ठीक है, ये इधर आ जाएगा इसके एलसीएम के पास। तो टू ने इसको काट दिया seven times, minus seven upon three आया बेटा, माइनस सेवन अपॉन थ्री आया। तो देख लो भाई इसका भी माइनस सेवन अपॉन थ्री और zero zero minus seven upon three तो इधर से भी आ रहा। चाहे आप इतने से में कर लो अगर आप समझ सकते हो, अगर आपके माइंड में ये रह जाए, वैसे रह जाना चाहिए क्योंकि ये मिड पॉइंट फॉर्मूले से ही करना चाहिए ताकि टाइम बच्चों का बच सके, ठीक है। तो ये ज्यादा बेटर है in spite of doing this again, है ना। एक पार्ट तुम निकाल लो with the help of section formula, शुरू शुरू में तो सेक्शन फॉर्मूला लगाना ही पड़ेगा, लेकिन बाद में जब आप क्यू निकालो, जो दूसरा पॉइंट ऑफ ट्राई सेक्शन निकालो, तो बेटा याद रखना कि दूसरा पॉइंट ऑफ ट्राई सेक्शन आप आराम से निकाल सकते हो by using mid point formula, ठीक है। चलिए moving on to next one, जल्दी से देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री। इसको इरेज किया जाए सर, बिल्कुल किया जाए भाई।
तो सर ये इरेज हो गया, ये रहा क्वेश्चन नंबर थ्री। जल्दी से पढ़ लेते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। To conduct sports day activities in your rectangular shaped school garden ABCD, lines have been drawn with chalk powder at a distance of one meter each. ठीक है, ये लाइंस बनाई गई हैं बेटा, these are the lines, ये देख रही हैं, ये सारी लाइंस है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, और ये चौक पाउडर से बनाई गई हैं और इनका जो डिस्टेंस है ये बेटा ये एक एक मीटर दूरी पर बनाई गई हैं, वन वन मीटर दूर है ना, एक लाइन यहाँ, फिर उससे एक मीटर दूर दूसरी लाइन, फिर उससे एक मीटर दूर तीसरी लाइन, ऐसे बनाई गई हैं। ठीक है sir, okay. Hundred flower pots have been placed at a distance of one metre from each other along AD. ये वाई एक्सिस है बेटा, अच्छे से देखोगे वाई एक्सिस दिखेगी, अच्छे से देखोगे तो आप समझ जाओगे कि सर ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, है ना, ये वाई एक्सिस है सर, ठीक है, और ये हमारी एक्स एक्सिस है, ठीक है, डन। अब बात समझना बेटा, बात समझना ध्यान से। इन्होंने जो चीजें इंफॉर्मेशन हमें दी है इस पूरी चीज, इस पूरे पैराग्राफ में तुम्हें बहुत तसल्ली से पढ़नी पड़ेगी। सर निहारिका जो है वो एक लड़की है और वो रन करती है one by fourth of the distance AD on the second line. मेरी बात सुनो, निहारिका यहां से रनिंग शुरू कर रही है सेकंड लाइन से, और यहां सेकंड लाइन यार ये है, ये सेकंड लाइन है, यहां से वो कितना डिस्टेंस कवर कर रही, एडी का वन बाय फोर। एडी है कितना बेटा, एडी सौ गमले रखे हुए हैं एक एक मीटर दूर, तो one metre, two metre, three metre, four metre, सौ गमले रखे हैं तो सौ मीटर। तो एडी कितना आया सर? सर एडी आया हंड्रेड मीटर, हमने लिख दिया AD is equal to hundred metre. ठीक है सर, एडी आया हंड्रेड मीटर। निहारिका सेकंड रो पे चल रही है सेकंड लाइन पे, और उसने दौड़ लिया वन पॉइंट फोर्थ ऑफ एडी। तो निहारिका ने दौड़ा one point four of AD, AD मतलब हंड्रेड, तो निहारिका दौड़ चुकी है ट्वेंटी फाइव मीटर। कितना दौड़ चुकी है बेटा? पच्चीस मीटर। बात समझ में आ गई। वन बाय फोर ऑफ एडी का मतलब यही है, एडी से मल्टीप्लाई करो तो ये आ गया पच्चीस मीटर। ठीक है सर, आ गई बात समझ में। तो इसका मतलब टू हो गया एक्स, ये जो पॉइंट है जहां पर निहारिका है, ये जो पॉइंट है यहां पर रख देते हैं अपन, let us put the dot here, इसके पैरों के पास यहां डॉट रख देते हैं। ये अगर यहां मैच किया जाए कि सर ये कितना दौड़ चुकी है, ये वाई पे कितना हिट कर रही है, वाई पे, तो सर ये वाई पे पच्चीस पे हिट कर रही है, कितने पे? पच्चीस मीटर, ये पच्चीस मीटर दौड़ चुकी है। तो पच्चीस ये हो गया, टू ये हो गया, तो इसका जो कोऑर्डिनेट आया वो आया टू कॉमा पच्चीस, two comma twenty five, two comma twenty five.
तो ये आ गया निहारिका का, क्या आया निहारिका का कोऑर्डिनेट, यहाँ एन लिख देते हैं। कोई दिक्कत? नो सर, नो दिक्कत। अब बात कर लेते हैं दूसरी लड़की की, जो दूसरी लड़की भी दौड़ रही है, ठीक है। उसका क्या नाम है बेटा? उसका नाम दिया हुआ है प्रीत, उसका नाम इन्होंने कहा प्रीत। अच्छा प्रीत कितना दौड़ रही? प्रीत दौड़ रही है one by five of A D, Preet one by five दौड़ रही है। चलो sir one by five of मतलब मल्टीप्लाई ए डी, ए डी मतलब हंड्रेड मीटर, तो प्रीत दौड़ गई बीस मीटर, इसको काटा पीटी कर लेना, ट्वेंटी मीटर आएगा। तो इसका मतलब प्रीत जो रो पे दौड़ रही है, कौन सी रो पे दौड़ रही है बेटा Preet? Preet is running on eighth line, eight ये है सर, एट पे दौड़ रही है और ये उसका पॉइंट बन गया फीट का। Let us put the point on feet sir, ये उसका पॉइंट फीट का बन गया। अब ये वाई एक्सेस पे कहां अटैक कर रही है सर? ये वाई एक्सेस पे ट्वेंटी पे अटैक कर रही है, ये वाई एक्सेस पे यहां कहीं ट्वेंटी पे अटैक कर रही है। तो ये हुआ एट कॉमा ट्वेंटी, क्योंकि बीस मीटर ये कवर कर चुकी है, तो एट कॉमा ट्वेंटी ये हो गया प्रीत यानी पी, पॉइंट पी। एन मतलब निहारिका, पी मतलब point P, that is Preet. तो हमें, हमारे पास निहारिका और प्रीत दोनों के बेटा कोऑर्डिनेट पॉइंट्स आ गए उनकी फील्ड पे, ठीक है। एन है यानी निहारिका का जो पॉइंट है, कोऑर्डिनेट है, it is two comma twenty five, और जो प्रीत का पॉइंट है it is eight comma twenty, ठीक है। चलो आगे पढ़ते हैं। What is the distance between both the flags? दोनों ने फ्लैग लगा दिए उन दोनों पॉइंट्स पर, अब बताओ उनके बीच का डिस्टेंस। तो यार फ्लैग एन और फ्लैग पी उन्होंने लगाया है, बहुत गौर से सुनना बेटा। निहारिका ने ग्रीन कलर का फ्लैग लगाया है और प्रीत ने लगाया है रेड कलर का फ्लैग। तो मैं बात ये कर रहा हूं, गौर से सुनना, कि सर यहां निहारिका ने ये जो लगाया ये ग्रीन फ्लैग है। क्या है sir? Green flag, G R double E N, green flag. और प्रीत ने जो लगाया है सर, प्रीत ने जो लगाया है वो है रेड फ्लैग। तो यहां अपन ने लिख दिया सर ये रेड फ्लैग है। वो पूछ रहा है दोनों फ्लैग का डिस्टेंस बताओ। तो बेटा हमें इन दोनों पॉइंट्स में डिस्टेंस निकालना पड़ेगा। किसमें? पॉइंट पी और पॉइंट एन में डिस्टेंस निकालना पड़ेगा। तो एन क्या है सर? एन है जो ग्रीन फ्लैग लगा है, it is two comma twenty five, two comma twenty five, bracket close. Niharika हो गया। प्रीत, पी फॉर प्रीत यानी जिसने रेड कलर का फ्लैग लगाया सर, ये क्या है इसका पॉइंट? इसके पॉइंट्स हैं sir eight comma twenty, eight comma twenty, ठीक है सर। अब इनको जोड़ दो बेटा, ज्वाइन कर दो, तो इनको ज्वाइन कर दिया। Now what do we have, अब हमें इनका डिस्टेंस निकालना है, तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओ ना यार। ये हो गया sir x one y one, ये हो गया sir x two y two. Distance formula याद है क्या होता है distance formula? Sir distance formula होता है अंडर रूट एक्स टू, यहां पर मैं लिख रहा हूं distance between red flag and green flag that is NP is equal to under root x two minus x one का whole square, x two minus x one का whole square plus bracket y two minus y one का होल स्क्वायर। ये है सर, ठीक है। X one y one x two y two की वैल्यूज हमारे पास ऑलरेडी है, we will put the values and we will solve it further, ठीक है। चलो <clears throat> चलो वैल्यूज पुट करके सॉल्व करते हैं। इसको अलग हटाओ जरा साइड में, ठीक है सर, यहां सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। X2 हो गया eight, eight minus x one, eight minus two यानी सिक्स, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, अंदर आया थर्टी सिक्स प्लस ये x one minus x two का स्क्वायर आ गया plus y two minus y one, y two है ट्वेंटी माइनस वाई वन यानी twenty five, twenty minus twenty five is minus five और माइनस फाइव का स्क्वायर इज ट्वेंटी फाइव, तो प्लस का twenty five under root add कर दो, स्क्वायर रूट चल रहा, तो sixty one units is our answer. ये आ गया हमारा डिस्टेंस, ठीक है, this is our distance under root sixty one units. तो दोनों फ्लैग यानी ग्रीन फ्लैग और रेड फ्लैग के बीच में जो डिस्टेंस था that is under root sixty one units. आगे पढ़ते हैं। एक लड़की है Rashmi, Rashmi has a has to post a blue flag. Rashmi जो है, मैं इसकी बात कर रहा हूं बेटा, दिस इज रश्मि। रश्मि को एक ब्लू फ्लैग दिया गया और उसको पोस्ट करना है exactly half way between the line segment joining two flags. अब इन दोनों फ्लैग को ज्वाइन करती हुई एक लाइन है, उसके बिल्कुल बीच में रश्मि को ब्लू कलर का फ्लैग लगाना है। जैसे ये दोनों को ज्वाइन करती हुई ये लाइन हो गई, इनके बिल्कुल बीच में रश्मि को ब्लू कलर का फ्लैग लगाना है। बीच में मतलब बिल्कुल मिड पॉइंट में बच्चों, यहां कहीं, यहां, ठीक है, बिल्कुल बीचम बीच। तो बच्चों क्या आंसर होगा यार? तो सर एक्चुअली यहां पर आर लिख देते हैं, ये रश्मि वाला फ्लैग है जो ब्लू कलर का लगाना है, ये आर मिड पॉइंट होगा। किसका मिड पॉइंट? एन और पी का, ग्रीन फ्लैग और रेड फ्लैग का मिड पॉइंट। तो सर दूसरा जो क्वेश्चन है इट इज पॉइंट आर, यानी कि रश्मि वाला फ्लैग ब्लू वाला, ये मिड पॉइंट होगा। क्या होगा sir? Let me just write mid point of Niharika and Preet, mid point of two points N and P, ठीक है। तो सर एन और पी के मिड पॉइंट अपन निकाल लेते हैं, इसको क्लियर करते हैं, एन और पी लिखते हैं पहले। तो सर एन क्या है और पी क्या है, लेट अस राइट, ये एन हो गया और सर ये पी हो गया, ठीक है। एन क्या है सर? एन है टू कॉमा ट्वेंटी फाइव ब्रैकेट क्लोज, और P क्या है, P है eight comma twenty bracket close. ठीक है सर, ओके। ये है N, ये है P, और इनका मिड पॉइंट निकालना है सर। जल्दी से हम दोनों को ज्वाइन कर देते हैं और इनका मिड पॉइंट हमें निकालना है, इजीली आ जाएगा, इतना कोई टफ नहीं है। तो ये हो गया मिड पॉइंट, और ये ब्लू फ्लैग है जो रश्मि नाम की लड़की रख रही है। तो आर, आर का जो मिड पॉइंट आएगा वो आएगा x one plus x two upon two comma y one plus y two upon two. मतलब क्या है सर आपका, बात ऐसी हो रही है, इसको इरेज कर दूं पहले मैं, इसको भी इरेज कर देता हूं, ठीक है, स्पेस निकल आएगा थोड़ा सा। तो सर मिड पॉइंट की जब बात होती है ना, तो मिड पॉइंट को हम दो चीजों से कंपेयर कर देते हैं, एक एक्स और एक वाई। तो आर जो मिड पॉइंट हमें निकालना है एक्स कॉमा वाई, सर उसका फॉर्मूला होगा प्रॉपर क्या, एक्स का फॉर्मूला मिड पॉइंट में क्या होता है, x one plus x two upon two, है ना। ये हो गया एक्स वन, ये हो गया एक्स टू, भाई लिख लो जल्दी से, एक्स वन यहां लिख लेते हैं एक्स वन वाई वन, ये हो गया एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो sir x one y one यानी निकाल लेते हैं अपन, एक्स वन क्या है sir, two plus eight, two plus eight यानी टेन, टेन अपॉन टू फाइव, तो ये आ गया सर फाइव, ठीक है। वाई निकाल लेते हैं बेटा, वाई का भी फॉर्मूला होता है, we have a formula for y also, y one plus y two upon two, ये होता है वाई का फॉर्मूला मिड पॉइंट में। वाई वन ट्वेंटी फाइव और twenty, forty five upon two, that is twenty two point five, twenty two point five. तो जो रश्मि है जिसको ब्लू कलर का फ्लैग लगाना है, उसे फ्लैग कहां लगाना पड़ेगा बेटा, उसे फ्लैग लगाना पड़ेगा पॉइंट आर पे, और पॉइंट आर के कोऑर्डिनेट्स मिड पॉइंट के फॉर्मूले से हमने निकाल लिया, and that is five comma twenty two point five. ये रश्मि वाला यानी आर वाला पॉइंट हो गया है, दिस इज पॉइंट आर। लो भाई, दिस इज डन, कंप्लीटेड। जल्दी से देख लो बेटा, let us move on to next one then, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं सर, इसको इरेज करते हैं। कुछ नहीं था बेटा, यहां पर आपको जो पहली लड़की है निहारिका, उसका पॉइंट पता करना था, क्योंकि ये वन बाय फोर्थ कंप्लीट कर चुकी थी, वन बाय फोर्थ बोले तो पच्चीस मीटर आ रहा था, तो ये आएगा टू कॉमा ट्वेंटी फाइव, ये आएगा एट कॉमा ट्वेंटी, दोनों के पॉइंट आ जाएं, डिस्टेंस निकाल देना, पहला आंसर आ जाएगा what is the distance between those two flag, flag red और फ्लैग ग्रीन। फिर उसके बाद एक लड़की आ रही है रश्मि, रश्मि को इन दोनों के ज्वाइनिंग वाली लाइन के बीच में रखना है फ्लैग, यानी मिड पॉइंट पे रखना है, तो तुम्हें टू कॉमा ट्वेंटी फाइव और एट कॉमा ट्वेंटी का मिड पॉइंट निकालना पड़ेगा, वो रश्मि का आंसर हो जाएगा, खत्म, ठीक है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बच्चा फोर। क्वेश्चन नंबर फोर है find the ratio in which, बेटा मैं आपको अच्छे से समझा चुका हूं प्रीवियस के प्रीवियस वीडियो में कि कभी भी जब भी ये क्वेश्चन आ जाए फाइंड द रेशियो, Coordinate geometry में जब भी ये क्वेश्चन आ जाए फाइंड द रेशियो, आपकी सबसे पहली लाइन होनी चाहिए let the ratio be, let the ratio, ratio किस नाम से जाना जाता है, M one ratio M two के नाम से sir. Let the ratio M one ratio M two be K ratio one. हमने क्या मान लिया रेशियो को बेटा, के रेशियो वन, ये याद रखिएगा, के रेशियो वन हमने मान लिया, ठीक है सर। अब एम वन हो गया के, एम टू हो गया वन, है ना, ये रखा जाएगा वैल्यूज, ठीक है सर। अब बात समझना, of the line segment joining the points this and this, बेटा इन दोनों को ज्वाइन करके एक लाइन सेगमेंट बना लो, इन दोनों को ज्वाइन करके एक लाइन सेगमेंट बना लो सर। ये हो गई लाइन सेगमेंट और इन दोनों के अपन वो रख लेते हैं कॉर्नर एंड पॉइंट्स, ये और ये, ठीक है, ओके सर। ए और बी मान लेते हैं सर, ये हो गया ए और सर ये हो गया बी। ए हो गया minus three comma ten, B हो गया सिक्स कॉमा माइनस एट, ठीक है, डन सर। इस डिवाइडेड बाय, ये लाइन एक लाइन से डिवाइड हो रही है, एक पॉइंट से डिवाइड हो रही है और वो पॉइंट मैंने यहां रख दिया और पॉइंट है बेटा माइनस, इस पॉइंट को पी बोल देते हैं और ये दिया हुआ है माइनस वन कॉमा सिक्स। ओके, हमने बना ली, सारी चीजें लिख ली। अब बारी है बेटा हमें A B sorry X one Y one X two Y two, इन सबको नाम लिखने की। पहला वाला होगा X one Y one, this is X one, this is Y one. दूसरा वाला होगा X two Y two, this is X two and that is Y two. और जो बीच में डिवाइड करने पॉइंट आता है उसको हम एक्स और वाई के नाम से नवाजते हैं, उपाधि देते हैं। और इन्हीं दोनों के फॉर्मूले भी हमें पता है बेटा, इन्हीं दोनों के फॉर्मूले भी हमको अच्छे से पता है। एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, एक्स बेटा किसका एक्स है सर, डिवाइडिंग पॉइंट पी का एक्स है, डिवाइडिंग पॉइंट पी का एक्स है, पी बोले तो सेक्शन पॉइंट। तो एक्स का फॉर्मूला आएगा sir X M M one X two plus M two X one upon M one plus M two. Done, ठीक है सर, बात समझ गए, बिल्कुल समझ गए सर। ये कंप्लीट हो गया। Y की वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी, रेशियो आ जाएगा इसी से, अगर जरूरत पड़े तो y का भी लिख लेंगे रेशियो फॉर्मूला, जरूरत पड़ेगी नहीं, ठीक है। चलो तो x, x की वैल्यू तो यार अपने पास है माइनस वन, तो x की जगह माइनस वन लिखो, is equal to M one X two, M one है सर k, एक्स टू है सर सिक्स, तो ये सिक्स इंटू के सिक्स के हो जाएगा।
M two X one, M two है वन, एक्स वन है minus three, one into minus three minus three हो जाएगा, upon M one plus M two. बेटा एम वन है के और एम टू है वन, तो प्लस का वन। बेटा इसको ब्रैकेट में लो और इसको पूरे को अपन यहाँ ट्रांसफर कर देंगे। मल्टीप्लाई है ना, यहाँ या डिवाइड है ना, डिवाइड यहाँ है और यहाँ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो बेटा माइनस वन का मल्टीप्लाई होगा के प्लस वन में, के प्लस वन पूरा ब्रैकेट उठ के आ गया और मल्टीप्लाई हो गया माइनस वन से, is equal to six k minus three. Minus one अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, minus one into k minus k, minus one into plus one minus one is equal to six k minus three. Minus k इधर पहुंचाओ, थ्री को यहां पहुंचाओ, थ्री माइनस वन हो जाएगा, is equal to six k plus k हो जाएगा। थ्री यहां के प्लस हो जाएगा, माइनस वन ऑलरेडी है, के इधर जाके प्लस हो जाएगा, तो two is equal to seven k, k की वैल्यू आई two upon seven, two upon seven. तो हमारा आंसर भी आ गया, हमारा आंसर आया M one ratio M two. बेटा के अगर फ्रैक्शन में आ रहा है तो उसको रेशियो में ही लिख दो, two ratio seven, this is our answer. ठीक है, यही हमारा आंसर आ गया। अच्छा, अगर तुम चाहो तो y से क्रॉस चेक भी कर सकते हो। क्रॉस चेक मतलब बताता हूं, देखो क्रॉस चेक ये होता है कि मतलब मान के चलो तुम्हें डाउट है यार कि मेरा आंसर सही आया कि नहीं आया, तो यही काम तुम y से कर लो, तुम्हारा रेशियो फिर से सही आएगा। भूल जाओगे तुमने ये सब किया, भूल जाओ तुम तो y का फॉर्मूला लिखो, जैसे x का लिखा वैसे y का लिखो, तो y का formula will be sir y is equal to m one y two plus m two y one upon m one plus m two. ठीक है सर, वैल्यू पुट करते हैं, putting on to value now. तो सर y की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी है सिक्स है sir, six is equal to m one y two, m one m one m one m one m one है के, वाई एम वन और वाई टू है minus eight, minus eight k. ठीक है सर, एम टू है वन और वाई वन है टेन, तो माइनस वन इंटू टेन यानी minus ten upon k plus one. M one है के, वाई टू है माइनस एट, ठीक है, वाई वन है minus ten into one, minus ten सही है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। के प्लस वन को यहां भेजो, मल्टीप्लाई हो जाएगा, we have six into bracket k plus one is equal to minus eight k minus ten. ये आया सर, ठीक है, कुछ ज्यादा ही कॉर्नर में हो गया, साइड में इधर ले आते हैं, ठीक। उसके बाद सॉल्व कर लो, सिक्स का मल्टीप्लाई करो अंदर, six k plus six one six is equal to minus eight k माइनस टेन, ठीक है, माइनस एट के यहां ले आओ, सिक्स के प्लस एट के हो जाएगा is equal to minus ten और सिक्स भी उधर आएगा तो माइनस सिक्स हो जाएगा। के और के वाली चीजें एक तरफ, नंबर्स नंबर्स यानी कांस्टेंट कांस्टेंट दूसरी तरफ, तो ये हो जाएगा बेटा प्लस का fourteen k is equal to minus का सिक्सटीन, ठीक है, k is equal to minus sixteen upon fourteen. ये क्या आया भाई, टू अपॉन सेवन आना चाहिए था, ये क्या आ गया, seven upon fourteen, two upon seven. रुक जाओ यार, कुछ गड़बड़ हुई है, रुक जाओ। हाँ, k M one Y two plus M two Y one, ठीक है, एम वन है अपना के, ठीक है, एम वन, वाई टू है अपना माइनस एट, तो माइनस एट के, ठीक है, plus M two Y one, M two है अपना वन और वाई वन है अपना माइनस टेन, माइनस टेन, अरे it is not minus ten, it is plus ten यार, ये प्लस टेन है, it is not minus ten, ये प्लस टेन है, ठीक है, थ्री कॉमा प्लस टेन है भाई, ठीक है, ये हुई है दिक्कत, तो यहाँ प्लस टेन से रिप्लेसमेंट करनी पड़ेगी भाई अपन को सारी चीजें, ये हटाओ, ये हटाओ, सब हटाना पड़ेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यार, हो जाता है, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें हो जाती हैं। एम टू हो गया अपना वन और वाई वन हो गया अपना टेन, तो प्लस का टेन आएगा, ठीक है सर। अब ले जाओ six into k plus one is equal to sir we have minus eight k plus ten, minus eight k plus ten, six अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्स के प्लस सिक्स वन जा six is equal to minus eight k plus ten, minus eight यहां आएगा सिक्स के पास, सिक्स के प्लस एट के, टेन के पास सिक्स जाएगा, माइनस का हो जाएगा, ये फोर बचेगा, fourteen k is equal to four, k is equal to four upon fourteen, दोनों को बेटा फोर और फोर्टीन को दोनों को टू से डिवाइड करोगे, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा fourteen, two upon seven answer, यानी टू रेशियो सेवन। देखो इधर से भी टू रेशियो सेवन ही आया, यहाँ भी टू रेशियो सेवन आया था, क्रॉस चेक करने के लिए किया मैंने, अदरवाइज अपन नहीं करते इसको, ठीक है। So this is done, question number four भी कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर फाइव, इसके बाद ये सेशन अपन बंद कर देंगे, बाकी पा क्वेश्चंस पार्ट टू में। Find the ratio in which, बेटा रेशियो आ गया लिखकर, सबसे पहली लाइन तुम्हें पता है, let the ratio, let the ratio M one ratio M two B K ratio one, ठीक है सर। जहां एम वन वहां लिखोगे तुम के, जहां एम टू वहां लिखोगे तुम वन, ठीक है sir. Joining the line A B, तो सर ए और बी की लाइन बना देंगे सर, लाइन बना दो जल्दी ए बी, ठीक है सर। पॉइंट्स भी रख दो रेड कलर के, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ठीक है सर। <clears throat> ए बी, ए क्या है sir, one comma minus five, B क्या है सर, बी है minus four comma five, okay. अब इस डिवाइडेड बाय एक्स एक्सिस, ये जो लाइन है देखो इसको पलटते हैं अपन, थोड़ा सा पलट देते हैं इसको, ठीक है, गौर से सुनना। ये जो लाइन है ऐसी होगी या तो ऐसी होगी, ठीक है, जैसे भी बना लो, ऐसी कर दो। अब इस लाइन को एक्स एक्सिस आई और काटती हुई चली गई। एक्स एक्सिस तो ऐसी होती है हॉरिजॉन्टल, तो एक्स एक्सिस आई और ऐसे कट करती हुई चली गई, दिस इज एक्स एक्सिस, ठीक है, ये अपनी एक्स एक्सिस है। अब मेरी बात सुनना, एक्स एक्सिस आई और ऐसे कट करके इस लाइन को इस पॉइंट पर उसने दो टुकड़ों में बांट दिया, दो टुकड़े कर दिए, और इस पॉइंट का नाम अपन ले लेते हैं बेटा, let us call it P, कि सर ये पी है, ठीक है, ये पी है। अब ये जो पॉइंट पी है, मेरी बात सुनो, एक्स एक्सिस की वजह से बन रहा है, तो ये जो पॉइंट पी है this lie on x axis, और कोई भी पॉइंट जो एक्स एक्सिस पर लाई करे उसका वाई जीरो होता है, वाई जीरो होता है, याद रखना। समझ आई बात? बिल्कुल समझ आई। तो इसका मतलब ये जो पी है ना, it will be something like x comma zero, क्योंकि ये एक्स एक्सिस पर भी है। ये जो पॉइंट पी आया, जो इस लाइन पर आया, ए बी लाइन पर, जो हमारे क्वेश्चन की एक्चुअल लाइन है, उस लाइन का पॉइंट जो पी आया वो एक्स एक्सिस की वजह से आया। तो पी पॉइंट तो एक्स एक्सिस पर भी है ना, देखो ये पर्पल वाली एक्सिस पर भी है ना, तो point P lies on x axis also, तो point P will be of the form x comma zero. X axis पर होने वाला कोई भी पॉइंट एक्स कॉमा जीरो जैसा होता है। तो सर हमें एक बात समझ में आ गई, एक्स एक्सिस को हटा दिया और हमें एक चीज समझ में ये आ गई कि सर जो पी है, जो पी है, व्हाट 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 सर, जो पी है वो एक्स कॉमा जीरो है। क्या है? P is x comma zero. Let us write, ये जो पी है जो एक्स कॉमा जीरो आएगा, एक्स कॉमा जीरो, ये कहां से जीरो मिला? क्योंकि ये एक्स एक्सिस पर भी लाई कर रहा है। समझ में आ गई बात? इतना काम था इस लाइन का, बस। अब ये लाइन खत्म हो गई, एक्स एक्सिस खत्म हो गई, उससे अब हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है सर। अब बारी है बेटा एक्स वन वाई वन वगैरह लिखने की, तो ये होगा अपना एक्स वन वाई वन, ये होगा बेटा अपना x2 y2। और सर जो पॉइंट किसी लाइन को तोड़ता है, जैसे P पॉइंट तोड़ने वाला पॉइंट है, डिवाइडिंग पॉइंट है, तो पॉइंट P के जो कोऑर्डिनेट्स हैं सर उनको हम x और y बोलते हैं। तो this will be x comma this will be y, ठीक है। ये सेक्शन पॉइंट है, सेक्शन फॉर्मूले से इनका पता लगाया जा सकता है। हमारे पास y की वैल्यू जीरो है, हम y में खेलेंगे बेटा, we will play in y, हम y में ही पूरा क्वेश्चन कंप्लीट कर देंगे। तो सर हमने क्या करा, इस y को, इस y का फॉर्मूला लिखा यहां कि sir y is equal to क्या होता है सेक्शन फॉर्मूला याद करो सर, सेक्शन फॉर्मूला होता है m one y two y के लिए plus m two y one upon m one plus m two, ये होता है sir section formula for y, ठीक है। X का कुछ नहीं करना, अभी नहीं करना, फिलहाल करना पड़ेगा। Also find the coordinate of the point of division, ये हमें x निकालना पड़ेगा। X लिख लो भाई, नहीं तो बुरा मान जाओ तुम। X जो डिवाइडिंग पॉइंट का एब्सिस है उसका फॉर्मूला होगा m one x two plus m two x one upon m one plus m two, ये होगा, ठीक है। डन सर, करो वैल्यू रखो इधर करो, क्योंकि हमें y की वैल्यू ऑलरेडी पता है जीरो है, y की वैल्यू ऑलरेडी जीरो है, x की वैल्यू नहीं पता है, ठीक है। Is equal to m one क्या है भाई, एम वन के है sir into y two five है प्लस एम टू वन है सर, और वाई वन वाई वन ये है minus five upon m one plus m two is k plus one, ठीक है। One comma minus five minus four comma five. देखो यार के प्लस वन जो है ये जीरो के पास आके मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि वहां डिवाइड कर रहा है, तो जीरो से मल्टीप्लाई हो गए के प्लस वन खत्म, तो zero is equal to five k minus five, minus five आएगा, one into five minus five, minus five यहाँ आएगा प्लस फाइव हो जाएगा, is equal to five k, five यहाँ डिवाइड करने आएगा, के की वैल्यू आ गई सर वन। इससे हमें एक चीज ये पता चली कि जो m one ratio m two है वो वन आया, k की वैल्यू वन आई तो m one ratio m two is one is to one, m one ratio m two is one is to one. और बेटा एक बात बताओ, वन इज टू वन कब होता? जब ये m one ratio m two जिस पॉइंट की वजह से बन रहा है वो मिड पॉइंट हो। तो हमें एक चीज समझ में आ गई यहां, और हम अच्छे से हंसी खुशी लिख देंगे, देयरफॉर जो पॉइंट P है, dividing point P is actually a mid point, P is a mid point of AB।
मिड पॉइंट कैसे पता चलता है? अगर m1 ratio m2 one is to one हो तो मिड पॉइंट ही होती है। ये वन इज टू वन की कंडीशन मिड पॉइंट की ही कंडीशन होती है। तो सर पहली चीज तो हमें रेशियो निकालना था, रेशियो हमने वन इज टू वन निकाल दिया, के की वैल्यू वन आई, यहां रख दी one, ratio one is our answer, पहला आंसर आ गया। दूसरा क्वेश्चन है also find the point of division, coordinates of the point of division. Point of division sir ये है पी, ये है पी, ठीक है। इसके x कॉमा जीरो मतलब x की वैल्यू निकालनी है। मिड पॉइंट फॉर्मूले से निकाल लो या इस फॉर्मूले से निकाल लो, आपकी इच्छा है। इस फॉर्मूले से निकालेंगे तो अब m1 m2 बेटा वन रेशियो वन है, ध्यान रखना। M1 m2 अब वन रेशियो वन है तो m1 भी वन m2 भी वन, यहां पुट कर देते हैं वैल्यू और चेक कर लेते हैं क्या आ रहा है x की value. X is equal to one into x two minus four, one into minus four plus m two है one into one upon one plus one, minus four plus one minus three minus three upon two, x आया sir minus three upon two. तो जो पॉइंट ऑफ डिवीजन है उसके कोऑर्डिनेट्स ये आए बेटा, points, point of division P जो है, पॉइंट ऑफ डिवीजन P जो है बेटा उसके कोऑर्डिनेट्स थे x comma zero, x comma zero. Sir x अपन ने निकाल लिया माइनस थ्री अपॉन टू और जीरो आ गया था क्योंकि ये एक्स एक्सिस पे था। ये आंसर हो गया दूसरा, this is our second answer. पहला हो गया वन रेशियो वन, दूसरा हो गया minus three upon two comma zero. So five questions are finally over. जल्दी से अपन अब इसको रैप अप करते हैं, रैप अप बोले तो फिनिश करते हैं। इसका कर दिया है क्लीनलेस और बेटा यहां करते हैं इस सेशन को खत्म। बाकी के पांच क्वेश्चंस आपको पार्ट टू में मिल जाएंगे। I hope आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करना ताकि वो भी इस एक्सरसाइज के शुरू के पांच क्वेश्चंस को अच्छे से सीख जाएं। आप हमारी वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हैं, वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. Website पर भी सारे वीडियोस के ट्वेल्व के हर एक सब्जेक्ट के आपके लिए अवेलेबल है। चाहे आप के ट्वेल्व की किसी भी क्लास के बच्चे हों, किसी भी बोर्ड के बच्चे हों, MP board, UP board, CBSE board, Bihar board, और आपको कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना हो, आप हमारे Magnet Brains के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, हमारी वेबसाइट और हमारे एप्लीकेशन पर आ सकते हैं और आराम से पढ़ाई कर सकते हैं by watching all the videos free of cost. आपको कोई पैसा नहीं देना है। आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है जहां से आप ई बुक्स और E-Notes डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि नोट्स की जरूरत तो पड़ती ही है, तो आपको best notes Magnet Brains provide कराता है E-books and E-Notes के फॉर्म में। डिस्क्रिप्शन में है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक इंग्लिश मीडियम CBSE बोर्ड के सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स हमारे पास अवेलेबल है। आप आइए डाउनलोड कीजिए और पढ़ाई को अपनी बूस्ट दीजिए। आप वेबसाइट और एप्लीकेशन से भी डाउनलोड कर सकते हैं अपने E books and E notes. देखो ये दिख रहा है ना, Grab E-Notes, इस पर क्लिक कर देना, अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार डाउनलोड कर लेना जिस सब्जेक्ट के आपको जिस क्लास के भी नोट्स चाहिए हों। जल्दी मिलेंगे next session, till then happy learning, take care, bye.